Hello everyone, welcome to my YouTube channel English literature zone. तो आज के वीडियो का हम लोग का टॉपिक है the language of paradox, जो कि Cleanth Brooks का काफी फेमस एसे है। ठीक है, तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो अगर आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा, आपके सिलेबस का है, तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। तो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन मेंशन किए हुए हैं। इंट्रोडक्शन में है the language of paradox is the well known essay, कि काफी फेमस एसे है the language of paradox, written by a great American critic, जिसको कि एक महान अमेरिकन क्रिटिक आलोचक Cleanth Brooks के द्वारा लिखा गया। ठीक है, this is the first chapter of Cleanth Brooks book well wrought urn. तो Cleanth Brooks का जो बुक है वेल रॉट अर्न, उसका पहला चैप्टर है ये the language of paradox. ठीक है, it was published in 1947, इसको 1947 में पब्लिश करवाया गया था। थ्रू दिस एसे, इस एसे के जरिए ब्रुक्स हैज सोन, ब्रुक्स दिखाए हुए हैं कि how the poet convey his thought and ideas, कि कैसे कोई पोएट जो है अपने थॉट्स के बारे में, अपने आइडियाज के बारे में बताता है by using literary device like paradox. मतलब पैराडॉक्स जो लिटरेरी डिवाइस है, साहित्यिक युक्ति है, उसका यूज करके कोई राइटर्स कैसे अपने थॉट्स और आइडियाज के बारे में बताता है। ठीक है, without employing a direct statement in poetry, मतलब बिना डायरेक्ट स्टेटमेंट, बिना सीधा स्टेटमेंट के यूज किए बिना कैसे एक मतलब पैराडॉक्स के थ्रू अपने थॉट और आइडियाज को जो है ऑथर, जो पोएट है वो क्या करता है, कन्वे करता है, हम लोग तक पहुंचाता है। ठीक है, पैराडॉक्स में क्या होता है ना कि एक डायरेक्ट स्टेटमेंट का यूज नहीं किया जाता है, इसको हम समझेंगे। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे एक सेंटेंस हम लिख रखे हैं, nobody goes to that restaurant it is too crowded. मतलब वहां पे कोई नहीं जाता, मतलब जो रेस्टोरेंट है उस रेस्टोरेंट में कोई नहीं जाता क्योंकि वहां पे बहुत ज्यादा भीड़ है। तो भीड़ क्यों है? क्योंकि मोस्टली इंसान क्या करते हैं, उसी रेस्टोरेंट को चूज करते हैं ना जाना। तो ये जो है ना सेंटेंस, ये पैराडॉक्सिकल सेंटेंस हो गया कि यहाँ पे हम एक मतलब बोल तो ये रहे कि वहां पे कोई नहीं जाता क्योंकि वहां बहुत ज्यादा भीड़ होती है, बट ये मेन तो ये भी कहना चाह रहे हैं ना इस लाइन्स के थ्रू कि मोस्टली इंसान जो है उसी रेस्टोरेंट में जाते हैं, इसलिए वहां बहुत ज्यादा भीड़ है। ठीक है, तो इस तरीके का स्टेटमेंट यूज किया जाता है पोएट्री में भी। इसी तरह पोएट जो है अपने थॉट्स को, आइडियाज को दिखाने के लिए किसका, पैराडॉक्स का यूज करते हैं कि लाइन कुछ और लिखा हुआ है लेकिन उसका मीनिंग कुछ और होगा। ठीक है, तो वही पैराडॉक्स का यूज जो है Cleanth Brooks अपने इस चैप्टर में, इस एसे में बताए हुए हैं। अब आगे है, it is not merely a literary device, यह सिर्फ एक लिटरेरी डिवाइस नहीं, मतलब साहित्यिक युक्ति नहीं है। सो ही स्टेट that, इसलिए वो कहते हैं, पोइट क्या कहते हैं कि द लैंग्वेज ऑफ पोएट्री, की पोएट्री की जो लैंग्वेज होती है ना कविता की, is the language of paradox, वो पैराडॉक्स की लैंग्वेज होती है, क्योंकि पोएम में मोस्टली मतलब पैराडॉक्स यूज किया जाता है। About Cleanth Brooks, Cleanth Brooks के बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं। Cleanth Brooks was one of the foremost American literary critics, foremost it means प्रमुख अमेरिकन लिटरेरी क्रिटिक्स हैं of the twentieth century, twentieth century के। Spend 15 years as a professor in the English department, English department के प्रोफेसर के रूप में वो 15 साल स्पेंड किए। He was a central architect of the new criticism. तो न्यू क्रिटिसिज्म के सेंट्रल आर्किटेक्ट, आर्किटेक्ट क्या होता है, जो कोई भी चीज बनाता है, मेनली जो घर बनाता है उसको आर्किटेक्ट कहा जाता है। ठीक है, तो जो सेंट्रल आर्किटेक्ट वो भी एक मतलब इनकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका बताई जाती है न्यू क्रिटिसिज्म के बनने में। अब न्यू क्रिटिसिज्म क्या है वो लिखे हुए हम, एक क्रिटिकल मूवमेंट जो कि एक क्रिटिकल एक मूवमेंट था that transform the teaching of literature, जो कि एक बदल के रख दिया लिटरेचर के टीचिंग के स्टाइल को, साहित्य के टीचिंग को इन द यूनाइटेड स्टेट, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट में लिटरेचर के टीचिंग के स्टाइल को ट्रांसफॉर्म कर दिया न्यू क्रिटिसिज्म जो है। फिर आगे है ही profoundly influenced American literary studies, वह क्या करते हैं, प्रबल गंभीरता पूर्वक जो है काफी प्रभावित करते हैं अमेरिकन साहित्यिक स्टडीज को, and shaped successive generation of students and teachers, और शेप्ड एक आकार देते हैं, सक्सेसिव it means आगे आने वाला जो जनरेशन है स्टूडेंट्स का या टीचर का, of literature with his work, तो अपने वर्क से, अपने काम से ये क्या करते हैं, छात्र और साहित्य के जो शिक्षक हैं, लिटरेचर के जो शिक्षक हैं, हैं उनके आने वाली जो आगे जनरेशन है ना, आगे आने वाली पीढ़ियों को क्या करते हैं, एक आकार देते हैं, उनको बताते हैं कि कैसे लिटरेचर पढ़ना चाहिए, लिटरेचर पढ़ने का तरीका क्या है या पढ़ाने का क्या तरीका है। Brooks taught at Yale University, Yale University में भी पढ़ाए हुए हैं फ्रॉम 1947 टू 1975 तक, ठीक है। अब येले यूनिवर्सिटी जो है यूनाइटेड स्टेट्स के आ, आज के टाइम में भी, प्रेजेंट टाइम में भी यूनाइटेड स्टेट के टॉप फाइव यूनिवर्सिटीज में आता है, जिसमें कि अगर हम यूनाइटेड स्टेट के और भी यूनिवर्सिटीज की बात करें तो उसमें हार्वर्ड यूनिवर्सिटी आप लोग नाम सुने होंगे, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी, प्रिंसटन यूनिवर्सिटी और येले यूनिवर्सिटी, ये सब काफी फेमस है। तो येले यूनिवर्सिटी में भी ये एक प्रोफेसर के रूप में काम किए। अब आगे ब्रुक्स वर्क्स इंक्लूडेड, ब्रुक्स के वर्क्स में शामिल है literary criticism a short history जो कि एक बुक है, को रिटन विथ विलियम के विमसेट, जो कि जिसको कि वो लिख रखे हैं विलियम के विमसेट के साथ मिलके, ए शेपिंग जॉय है, एक शेपिंग जॉय भी लिख रखे हैं, द वेल रॉट अर्न जो कि अभी हम बताएं, एंड द सेवरल बुक्स, और भी बहुत सारा बुक्स लिख रखे हैं, एंड विलियम फॉकनर, ठीक है, विलियम फॉकनर पे भी बहुत सारा बुक लिख रखे हैं। कौन, Cleanth Brooks. Cleanth Brooks was influenced by, Cleanth Brooks जो प्रभावित थे मॉडर्न क्रिटिक्स, कुछ आधुनिक क्रिटिक्स आलोचक के द्वारा, लाइक जैसे कि T S Eliot, I A Richard और William Empson, William Empson, T S Eliot और आई ए रिचर्ड के द्वारा काफी प्रभावित थे कौन, क्लेनिथ ब्रुक्स, ठीक है। अब आगे है Cleanth Brooks asserts that, Cleanth Brooks इस बात पे जोर डालते हैं कि paradox is the most appropriate, कि पैराडॉक्स जो है सबसे अप्रोप्रिएट, इट मीन्स उचित, एंड आइडियल और सबसे योग्य डिवाइस है, युक्ति है फॉर पोइट्री, पोइट्री के लिए, in order to convey thought as well as emotion, अपने मतलब इमोशन को एक्सप्रेस करने के लिए, अपने थॉट्स को एक्सप्रेस करने के लिए, तो सबसे उपयुक्त मतलब युक्ति, एक यंत्र, डिवाइस माना गया है पैराडॉक्स को, इस बात मतलब अकॉर्डिंग टू क्लेनिथ ब्रुक्स। अब आगे है ही ऑल्सो सेज दैट, वह आगे कहते हैं that language employed in science, की लैंग्वेज जो साइंस में यूज करी जाती है ना, जो भाषा का यूज साइंस में किया जाता है, इज रिफाइंड, वो काफी रिफाइंड होता है एंड क्लियर होता है, ठीक है, उसका कोई डबल मीनिंग नहीं होता। जैसे अभी पोइट्री में बताया ना, पैराडॉक्स वाला स्टेटमेंट बताएं कि उसका डबल मीनिंग निकल रहा है, तो उसी तरह साइंस में बहुत रिफाइंड और क्लियर लैंग्वेज होता है, free from paradoxical statement, science का लैंग्वेज पैराडॉक्सिकल स्टेटमेंट से बिल्कुल फ्री होता है, ठीक है। आगे हम एक कोट्स मेंशन किए हुए हैं जो कि उन्हीं के हिस्से से है। वो बोलते हैं paradox is the language appropriate and inevitable to poetry. जो पैराडॉक्स जो है वो अप्रोप्रिएट एकदम बिल्कुल उचित, बिल्कुल ठीक, और इनएविटेबल इट मीन्स एक अनिवार्य लैंग्वेज है पोइट्री के लिए, ठीक है। अब आगे हम लोग देखते हैं Brooks has employed three diverse example from English poetry. तो ब्रुक्स जो है तीन अलग अलग एग्जाम्पल दिए हुए हैं इंग्लिश पोइट्री का, तीन डाइवर्स यानी होता है भिन्न, अलग अलग एग्जाम्पल दिए हुए हैं। He has given an example of William Wordsworth poem, वो पहले एग्जाम्पल दिए हैं वर्ड्सवर्थ, विलियम वर्ड्सवर्थ के poem it is a beauteous evening calm and free का, ठीक है, and compose upon Westminster Bridge, ये दोनों पोएम का एग्जाम्पल दिए हुए हैं क्लिनिथ ब्रुक्स विलियम वर्ड्सवर्थ के, और, और John Donne's famous poem the Canonization, और जॉन डन की काफी फेमस पोएम जो है कैनोनाइजेशन, उसका भी एग्जाम्पल दिए हुए हैं in order to prove his point of view, अपना पॉइंट ऑफ व्यू प्रूव करने के लिए कि कैसे पैराडॉक्स इंपॉर्टेंट है, वो ये दो तीन पोएम का एग्जाम्पल दिए हुए हैं क्लिनिथ ब्रुक्स। अब आगे है पैराडॉक्स इन वर्ड्सवर्थ पोइट्री। अब हम लोग पढ़ते हैं कैसे वर्ड्सवर्थ की पोइट्री में पैराडॉक्स का यूज किया जाता था। ब्रुक्स स्टेट दैट्स, ब्रुक्स आगे कहते हैं that the language of William Wordsworth की विलियम वर्ड्सवर्थ का जो लैंग्वेज था is the language of paradox, वो पैराडॉक्स का लैंग्वेज था। एज ए रोमांटिक पोएट, एक रोमांटिक पोएट के रूप में विलियम वर्ड्सवर्थ एम्फेसाइज्ड, विलियम वर्ड्सवर्थ इस चीज की व्याख्या करते हैं, emphasised simplicity of thought, thought की सिंप्लिसिटी यानी साधारणता को, सादगी को दिखाते हैं, and lucidity of expression, lucidity it means हम लोग बोल सकते हैं स्पष्टता दिखाते हैं एक्सप्रेशन का, एक्सप्रेशन इट मीन्स अभिव्यक्ति का एक स्पष्टता दिखाते हैं इन पोइट्री में। बट लेकिन जो क्लिनिथ ब्रुक्स हैं सेज that, वो कहते हैं कि वर्ड्सवर्थ पोएम, वर्ड्सवर्थ की जो कविता है it is a beauteous evening is pregnant with paradoxical statement, वो पूरा पैराडॉक्सिकल स्टेटमेंट से भरी पड़ी है। The poem begins with the line, poem जो है इन लाइन के साथ शुरू होती है, आगे हम दो तीन लाइन मेंशन किए हुए हैं पोएम का। It is a beauteous evening calm and free, मतलब ये काफी सुंदर, ब्यूटियस्ट यानी काफी सुंदर शाम है, काम है, इट मीन्स जो शाम है ना वो शांत है एंड फ्री है। The holy time is quiet as a nun, holy time जो ये शाम का जो समय था वो क्वाइट, क्वाइट इट मीन्स जो बिल्कुल शांत है, एक नन की तरह। नन क्या हो जाता है ना, जब फीमेल कोई साध्वी होती है उसको नन बोला जाता है, ठीक है, जो मठ में रहते हैं वैसा कुछ, तो बिल्कुल वो होली इस इवनिंग को नन से कंपेयर करते हैं। ब्रेथलेस एंड एडोरेशन, ब्रेथलेस यानी हो जाता है जो प्राणहीन हो, और एडोरेशन मीन्स हम लोग बोल सकते हैं आराधना या श्रद्धा, ठीक है। अब आगे है हेयर, अब यहाँ जो है मतलब आगे हम उन तीन लाइन के बारे में बात करते हैं जिसको हम मेंशन किए। The poet has compared a beauteous evening to a nun, की पोएट क्या करते हैं, ब्यूटियस्ट इवनिंग, उस सुंदर शाम को एक नन के साथ कंपेयर करते हैं, वही साध्वी के साथ। बट इट एक्चुअली, बट मतलब एक्चुअली में सत्यता में यह has more than one meaning, इसका एक से ज्यादा मीनिंग है। The poet is filled with a feeling of worship at that time, ठीक है, उस टाइम जो पोएट है पूरे वर्शिप वाले फीलिंग से भरे हुए हैं। That holy time of evening, तो शाम का जो वो पवित्र समय है, पोएट क्या हुए, हो, मतलब वर्शिप वाले फीलिंग से भरे हुए हैं। बट लेकिन the girl who walks beside him, लेकिन जो गर्ल है वॉक्स बिसाइड हिम, जो उनके साथ चल रही है, जा रही है, जो उनके साथ है, is not worshipping, वो पूजा नहीं कर रही है, ठीक है। There is the language of paradox, तो यहाँ पे हम लोग को Language Of Paradox देखने को मिलता है। इन दिस पोएम, इस पोएम में ऑफ वर्ड्सवर्थ, वर्ड्सवर्थ के इस पोएम में पैराडॉक्स देखने को मिलता है, ठीक है, कि कवि जो है वो पूजा वाले मूड में है और उसके अपोजिट बिल्कुल जो उनके साथ मतलब जो है वुमेन, वो बिल्कुल वर्शिप वाले मूड में नहीं है। अब आगे according to Cleanth Brooks, Cleanth Brooks के अकॉर्डिंग वर्ड्सवर्थ सोनेट, वर्ड्सवर्थ की जो सोनेट है lines composed upon Westminster Bridge, की lines composed upon Westminster Bridge जो पोएम है, मतलब सोनेट है, सोनेट इट मीन्स हो जाता है फोर्टी लाइंस की पोएम को ना सोनेट कहते हैं, फोर्टीन लाइंस की पोएम, ठीक है। हैज लिटरेरी सिग्निफिकेंस, उसका लिटरेरी साहित्यिक सिग्निफिकेंस महत्व है, and beauty only because of paradoxical situation, मतलब इस पोएम में पैराडॉक्सिकल सिचुएशन का यूज किया गया, इसलिए ये पोएम क्या है, एक लिटरेरी सिग्निफिकेंस उसका एक महत्व है और ये सुंदर पोएम है, काफी अच्छी पोएम है। The poem holds richness, poem में रिचनेस मतलब इट मीन्स बहुत, पोएम को बहुत अच्छा दिखाया गया, श्रेष्ठ दिखाया गया, not due to the poet's skillful handling of image, इसलिए नहीं कि पोएट बहुत काफी कुशल तरीके से इसमें इमेज पोर्ट्रे किए हुए हैं, ठीक है। एंड नॉवेलिटी ऑफ इमोशन, और फिर नॉवेलिटी इट मीन या फिर प्रचुरता यानी बहुत ज्यादा इमोशन दिखाए हुए हैं, बट लेकिन क्यों, because of the paradoxical situation. Poetry को बहुत अच्छा बताया गया है इस पोएम को, इसलिए नहीं कि जो वर्ड्सवर्थ है अपने स्किल का, कौशल का यूज किए हुए हैं, अच्छे से पोर्ट्रेट किए हुए हैं सब कुछ, बल्कि इसलिए क्योंकि इसमें पैराडॉक्सिकल सिचुएशन का यूज किया गया, इसलिए इस पोएम को बहुत अच्छा बताया गया है। Brooks find in Wordsworth poem, Brooks जो है वर्ड्सवर्थ के पोएम में दोनों चीज पाते हैं, बोथ कौन कौन सा, ऑ एंड वंडर, अद्भुत और ऑ यानी होता है भययुक्त भी, ठीक है, of English romanticism, English romanticism का। अकॉर्डिंग टू ब्रुक्स, ब्रुक्स के according they are the fantastic paradoxes employed by Wordsworth. तो ब्रुक्स के अकॉर्डिंग जो है ना, ये जो है, ये दोनों पोएम में काफी जबरदस्त पैराडॉक्स का यूज किया गया है वर्ड्सवर्थ के द्वारा, ठीक है, वर्ड्सवर्थ के द्वारा इन दोनों पोएम में काफी जबरदस्त पैराडॉक्स का यूज किया गया है, ऐसा किसका कहना है, क्लिनिथ ब्रुक्स का कहना है, ठीक है। अब आगे है इन हिज फेमस वर्क्स, अपने फेमस वर्क्स में प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड्स जो उनका फेमस वर्क्स है जिसको 1798 में पब्लिश करवाया गया था, ठीक है, जो कि सैमुअल टेलर कॉलरीज और वर्ड्सवर्थ दोनों मिलके लिखे हुए थे। Wordsworth expressed his views, Wordsworth जो है अपना व्यू एक्सप्रेस्ड करते हैं दैट कि हिज प्राइमरी गोल, कि उनका प्राथमिक गोल है, was to choose incidents and situation from the life of rural and rustic and common life, कि वो क्या चाहते हैं कि वो कुछ इंसिडेंट्स, कुछ घटनाओं को चूज करना चाहते हैं और कुछ सिचुएशन को चूज करना चाहते हैं from the life of rural and rustic and common life, की ऐसी घटनाएँ पोइट्री में यूज करना चाहते हैं, ऐसा इंसिडेंट, ऐसा सिचुएशन पोइट्री में यूज करना चाहते हैं जो कि ग्रामीण जीवन से, रस्टिक रूरल मीन्स ग्रामीण जीवन से या कॉमन लाइफ से रिलेटेड हो, ठीक है। तो यहाँ तक हम लोग पैराडॉक्स पढ़ लिए वर्ड्सवर्थ की पोइट्री। अब आगे है paradoxes in neo classical poets की, जो न्यू क्लासिकल एज के पोइट थे ना, तो उसमें उनके वर्क में, उनके पोइट्री में कैसे पैराडॉक्स पाया जाता है।
Neo classic writer, neo classic जो राइटर है like Alexander Pope has also made fine use of paradox, कि वो भी पैराडॉक्स का यूज करते थे अलॉन्ग विथ आयरनी, मतलब पैराडॉक्स का यूज करते थे अलेक्जेंडर पॉप किसके साथ, आयरनी के साथ। In his famous works Essay on Man Pope uses paradox. तो अपने जो अपना उनका जो फेमस वर्क है एसे ऑन मैन, तो उसमें पॉप जो है पैराडॉक्स का यूज किए हुए हैं। According to Cleanth Brooks, Cleanth Brooks के according paradoxes and irony, paradox और आयरनी है जो are cradle in the poets language, वो पोएट्स की भाषा में क्या है, पले बड़े हैं, क्रेडल यानी पले बड़े हैं, ठीक है। इन विच जिसमें कि बोथ, जिसमें कि दोनों कॉनोटेशन, कॉनोटेशन एंड डिनोटेशन, और डिनोटेशन कॉनोटेशन it means जो हो जाता है अतिरिक्त अर्थ या फिर अर्थ जो है प्ले वाइटल रोल, ठीक है, जिसमें दोनों अर्थ का मतलब हम बताएं पैराडॉक्सिकल स्टेटमेंट का दो अर्थ निकलते हैं, तो दोनों अर्थ का काफी महत्वपूर्ण भूमिका होता है, महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। There is a fine blending of irony and paradoxes in some of, अब यहाँ पे मतलब कुछ फाइन ब्लेंडिंग इट मीन्स कुछ मिश्रण दिखाए हुए हैं आयरनी का और पैराडॉक्स का in some of William Wordsworth poem, William Wordsworth के कुछ पोएम में। Also the works of William Blake, कि विलियम ब्लैक के पोएम में भी हम लोग को दोनों का मिश्रण देखने को मिलता है, किसका किसका, पैराडॉक्स का और आयरनी का। थॉमस ग्रे के पोएम में आर ऑल्सो नो एक्सेप्शन, मतलब इन दो, इन सब का भी पोएम बचा नहीं है, इन, इसमें भी हम लोग को पैराडॉक्स और आयरनी दोनों देखने को मिलता है। सैमुअल टेलर कॉलरिज जो है in his the rime of ancient mariner, तो सैमुअल टेलर कॉलरिज जो है अपनी poem the rime of ancient mariner में हैज डेक्स्टेरोसली, डेक्स्टेरोसली इट मीन्स बहुत चतुराई से, बहुत अच्छे से यूज दिस पोएटिक डिवाइस, अपने poetic device it means paradox और आयरनी का यूज किए हुए हैं। अब आगे है in the poem Canonization the speaker address, Canonization जो जॉन डन की पोएम है उसमें जो स्पीकर है एड्रेस ए साइलेंट लिसनर, एक साइलेंट लिसनर से बात कर रहे हैं स्पीकर वक्ता, who may be deemed as a sign of the practical world, जिसको कि एक सिंबल के रूप में यूज किया गया है प्रैक्टिकल वर्ल्ड, ये जो हम वर्ल्ड है ना पूरा, उस प्रैक्टिकल वर्ल्ड के सिंबल के रूप में एक साइलेंट लिसनर को यूज किया गया है, तो उसको जो है स्पीकर कहते हैं which considered, considers love as a useless and meaningless affair, मतलब जो ये प्रैक्टिकल वर्ल्ड के साइन के रूप में जो वो लिसनर को लिया गया है कैनोनाइजेशन पोएम में स्पीकर के द्वारा, तो वो क्या समझता है ना, लव को यूजलेस समझता है और मीनिंगलेस समझता है, ठीक है। द टू लवर्स, जो दो लवर्स हैं, दो प्रेमी हैं, escape from the convention rule and binding of the secular world. इस सेकुलर वर्ल्ड के द्वारा जो कन्वेंशन इट मीन्स जो हम लोग बोल सकते हैं नियम बनाया गया है, तो उससे क्या करते हैं ना, उस नियम से बचना चाहते हैं, उस बंधन से बचना चाहते हैं, उस नियम से भागते हैं, ठीक है। कौन, दो लवर्स जो इस पोएम में यूज किया गया है, जिन दो लवर का। द पोएट सेज, पोएट्स कहते हैं, यहाँ पे हम पोएम का दो लाइन मेंशन किए हुए हैं कैनोनाइजेशन का, और चाइड माई पालसी और my gout, my five grey hair और रुइंड फॉर्च्यून फ्लाउट, ठीक है। The lover in this lines, इस लाइन में जो लवर है टेल्स द लिसनर, उस लिसनर को कहता है, लिसनर इट मीन्स जो एक साइन के रूप में लिया गया लिसनर को ना इस वर्ल्ड के, ठीक है। That he should not considered his love disease and immoral, कि उसको, उस लिसनर को जो है ना, उसके लव को, मतलब स्पीकर के लव को डिजीज नहीं समझना चाहिए, कोई बीमारी या इमोरल यानी अनैतिक नहीं समझना चाहिए। And ask him to confine himself to his other flaws, his palsy and his approaching old age. और उसको कहते हैं कि वह उसमें पोइट उस लिसनर को, उस लिसनर को कहते, क्या कहते हैं कि वो क्या कर सकता है, खुद को रोके, वो क्या कर सकता है, वो पोएट में गलती निकाल सकता है, हिज पालसी उसके लकवे के बारे में बात कर सकता है, and his approaching old age, और उसके ओल्ड एज के बारे में, बुढ़ापे के तक के लिए बात, बुढ़ापे के लिए बात कर सकता है, बुढ़ापे के लिए बोल सकता है, यहाँ तक खुद को सीमित रखे, लेकिन उसके लव के बारे में, उसके मतलब जो वो अपने लवर के साथ है, उसके लवर के बारे में, उसके लव के बारे में कुछ ना बोले, ठीक है, ऐसा स्पीकर कहता है लिसनर को, ठीक है। द सेकुलर फ्रेंड, जो सेकुलर फ्रेंड है, should not find faults in his love affair, कि वो जो फ्रेंड है, वो जो लिसनर है, उसको नहीं ढूंढना चाहिए, उनके लव अफेयर में कोई फॉल्ट्स ढूँढने की कोशिश नहीं करना चाहिए, बिकॉज क्योंकि no one is affected by a love affair, क्योंकि इस वर्ल्ड का कोई भी इंसान उनके लव अफेयर से, उनके प्यार से अफेक्ट नहीं हो रहा है, किसी को हार्म नहीं हो रहा है उसके प्यार से, उनके प्यार से। तो इस वजह से वक्ता जो है, स्पीकर कहता है कि उनका जो फ्रेंड है, जो लिसनर है, जिसको कि माना गया है वर्ल्ड का सिंबल के रूप में, कि उसको इन सब चीज से को उससे दूर रहना चाहिए कि वो पोइट बोलते हैं तुम मेरे लकवे का मजाक बना सकते हो, मेरे मतलब मेरे में कमियां बता सकते हो, मेरे ओल्ड एज के बारे में बात कर सकते हो, ठीक है, लेकिन तुम मेरे प्यार के बारे में, मेरे लव अफेयर्स के बारे में कुछ नहीं बोल सकते। पोइट ऐसा कर रहे हैं उस लिसनर को, ठीक है। अब आगे है difference between the language of poetry and science. तो साइंस और, और पोइट्री में क्या डिफरेंस है, इसके बारे में बात करते हैं। Cleanth Brooks further differentiates between science and poetry. आगे क्लिनिथ ब्रुक्स साइंस और पोइट्री में डिफरेंस बताते हैं। He thinks that science tends to make terms lifeless and direct. Science जो है कोई भी चीज को, कोई भी टर्म को लाइफलेस बना देता है। लाइफलेस इट मीन्स जो अनंत तक रहे, and direct with the help of denotation. Denotation it means सही अर्थ के साथ, एक अर्थ के साथ, एक सटीक अर्थ के साथ, ठीक है। तो डिनोटेशन के हेल्प से क्या करता है साइंस, किसी भी चीज को डायरेक्ट बना देता है। इन पोइट्री, लेकिन जो पोइट्री में है, the poet brings novelty to term. Poet क्या करता है, नॉवेल्टी इट मीन्स नवीनता लाता है, कुछ नया क्रिएट करता है टर्म्स में, by deviating from the denotative. Deviating यानी बदलता है, मतलब कुछ चेंजेस लाता है from the denotative meaning. Denotative meaning यानी जो रियल मीनिंग है उसमें कुछ चेंजेस लाता है उस टर्म में, denotative meaning of term and their dictionary meaning. कुछ डिक्शनरी मीनिंग, डिनोटेटिव मीनिंग में चेंजेस लाके कुछ नवीनता लाता है पोएट्री में, ठीक है। लेकिन जो साइंस होता है उसमें ऐसा नहीं किया जाता, उसमें डायरेक्ट मतलब अप्लाई कर दिया जाता है वर्ड्स को, सेंटेंस को, टर्म को, ठीक है। Science make use of direct expression, science में डायरेक्ट एक्सप्रेशन का यूज किया जाता है, which are quite rigid and quite rigid, जो कि क्वाइट रिजिड इन दृढ़ होते हैं, मतलब कंफर्म होता है, सही होता है, ठीक है, जो चेंज नहीं होता है कहीं भी। वेयर जबकि poets hind the message, hint, hint यानी वेयर्स जबकि poets hide the message, poet क्या कहते हैं, हिंड इट मीन्स एक तरह से हम बोल सकते हैं छुपाते हैं मैसेज को, and meaning of their work, और अपने वर्क के अर्थ को, by employing poetical device, poetical device का यूज करके, लाइक पैराडॉक्सेस एंड आयरनी का यूज करके, ठीक है, आयरनी और पैराडॉक्स का यूज करके पोएट क्या करते हैं, अपने मीनिंग्स को छुपाने की कोशिश करते हैं, ठीक है, जबकि साइंस में ऐसा नहीं होता है। द लैंग्वेज ऑफ पोएट्री, जो पोएट्री की लैंग्वेज होती है, कैन नॉट बी डायरेक्ट, वो डायरेक्ट नहीं हो सकती साइंस के तरह, ठीक है। ब्रुक्स स्टेट्स, ब्रुक्स फिर आगे कहते हैं दैट द डायरेक्टनेस ऑफ लैंग्वेज, की लैंग्वेज की जो डायरेक्टनेस है is of no use in poetry, उसका कोई यूज पोएट्री में नहीं है। इसको आप एज ए कोटेशन में यूज कर सकते हो कि the directness of language is of no use in poetry, ठीक है। अब आगे हम कंक्लूजन मेंशन किए हुए हैं। कंक्लूजन में है Cleanth Brooks developed a method of analysing a literary works. Cleanth Brooks क्या किए हुए हैं, एक डेवलप एक तरीका बताए हुए हैं, मेथड विकसित किए हुए हैं एनालाइजिंग विश्लेषण का, लिटरेरी वर्क का, by embracing T S Eliot and I A Richards method. I A Richard और टी एस इलियट का जो न्यू क्रिटिसिज्म का मेथड है ना, उसको अपनाते हुए जो क्लिनिथ ब्रुक्स है एक अपना तरीका बताए हुए हैं विश्लेषण का किसी भी लिटरेरी वर्क को, ठीक है। हिज वर्क, उनका जो वर्क है अंडरस्टैंडिंग पोएट्री प्रोड्यूस्ड इन, उसको प्रोड्यूस करवाया गया, उसको पब्लिश करवाया गया in collaboration with Robert Penn Warren. Robert Penn Warren के साथ कोलैबोरेशन मिलकर लिखे, मतलब रॉबर्ट पेन वॉरेन के साथ मिलकर इसको जो है क्लिनिथ ब्रुक्स पब्लिश करवाए। Establish the vogue of new criticism, जो कि एक न्यू क्रिटिसिज्म का वॉग्यो इट मीन्स एक प्रचलन स्थापित करता है, एस्टेब्लिश करता है, which emphasised close reading of the text, जो कि इस चीज पे बल देता है कि हमको किसी भी टेक्स्ट का क्लोज रीडिंग करना चाहिए, ध्यान से पढ़ना चाहिए, ठीक है, जो कि न्यू क्रिटिसिज्म में हम इसको मेनली डिस्कस किए हुए हैं। इन ब्रीफ, अब संक्षेप में क्लिनिथ ब्रुक्स जो है regarded paradox as a virtue of poetry, poetry के एक वर्च्यू, एक गुण के रूप में पैराडॉक्स को मानते हैं Cleanth Brooks. ही हैज शोन, वो दिखाते हैं हाउ लिटरेरी, कि कैसे जो लिटरेरी साहित्यिक डिवाइस लाइक पैराडॉक्स और आयरनी है ना, it is play a vital role, कैसे वो एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं in the meaning of the literary text, किसी भी लिटरेरी टेक्स्ट के मीनिंग में, by examining the works of William Wordsworth and John Donne. तो जॉन डन और विलियम वर्ड्सवर्थ के वर्क्स का एग्जाम्पल देते हुए जो क्लिनिथ ब्रुक्स है वो हम लोग को समझाते हैं कि किस तरह से जो पैराडॉक्स और आयरनी जैसे लिटरेरी डिवाइस होते हैं वो कितनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं किसी भी साहित्यिक टेक्स्ट की मीनिंग को बताने में, मीनिंग को मतलब सही तरीके से पहचानने में, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ये वीडियो खत्म होता है। वीडियो और आपको अच्छा लगा, आपके लिए हेल्पफुल है, तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।